हेलो नमस्ते। अ, सबसे पहले आज अकाउंट्स का पेपर था सीए का, उन सभी स्टूडेंट्स को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका पेपर मतलब अच्छा गया होगा मैं उम्मीद करता हूं और आपका रिजल्ट अच्छा है। आज जो मैं डिस्कस करूंगा आपसे बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक की बात मैं कर रहा हूं। टॉपिक क्या है कि GST Audit का एक्सपीरियंस मैं आपको शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें मैं डिस्कस करूंगा सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 की बात। तो उससे पहले अगर आप लोग, जैसा कि मेरा पीछे का वीडियो देखे होंगे, मैं आप लोगों से क्या कहता हूं कि जब भी मेरी वीडियो को देखिए तो पेपर और पेन अपने पास रखिए। और एक सेंटेंस मैं बता रहा हूँ, अक्सर जब मैं पढ़ाई करता था तो क्लास में अजय जैन सर थे, इनकम टैक्स की क्लास में, वो एक सेंटेंस बोलते थे कि श्रृंगार वही जो पिया मन भावे। आप इस सेंटेंस को नोट कर लीजिए पेपर पेन पे, पेपर पे पेन से नोट कर लीजिए कि श्रृंगार वही जो पिया मन भावे, यानी कि करना आपको वही काम है जो लॉ को पसंद है, जो जीएसटी ऑडिटर्स को पसंद है। अभी क्या हुआ मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। 1920 फाइनेंशियल ईयर 1920 का मैंने ऑडिट कराया, ठीक है। संयोग से आज तक 2012 से मैं एक्साइज देख रहा था, फिर 17 में आपको जीएसटी आ गया तो मुझे कभी दिक्कत नहीं हुई, मॉडवेट वगैरह की जानकारी एक्साइज के कारण सारी चीज़ थी तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और आज तक जो सुपरिंटेंडेंट या जो इंस्पेक्टर आते हैं असेसमेंट करने, मुझे बाय लकली सभी अच्छे लोग मिले, बहुत सपोर्टिव। लेकिन जहाँ पे लॉ की दिक्कत हो जाए, मोदी जी की जहाँ पे लिखी हुई लॉ जो है, तो वहाँ पे तो सबको दिक्कत हो गई, ऑफिसर क्या कर सकता है, है ना। तो चलिए हम बात करते हैं। अब आपको मैं ITC की डिस्कस करता हूँ। ITC में सारे कंसल्टेंट इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, कंसल्टेंट और बिजनेसमैन स्पेशली ज़रूर देखिए इस वीडियो को। आपके पास क्या होता है कि आपको कंसल्टेंट कहता है कि सर आपके पास इनवॉइस है, टैक्स इनवॉइस जीएसटी का, आप कहते हो हाँ है। गुड्स फैक्ट्री में इंटर किया किया आप गेट एंट्री कर लेते हो, एमआरएन बनवा लेते हो। फिर कहा जाता है कि आप उसका पेमेंट का प्रूफ अपने पास रखिए, तो आप बैंक से जब पेमेंट करते हो, आरटीजीएस एनईएफटी करते हो, तो आप यूटीआर या बैंक स्टेटमेंट आप दिखा सकते हो ऑफिसर को। आपने सारा काम किया, टैक्स इनवॉइस भी आपके पास है, माल आया भी, माल का कंजम्पशन रिपोर्ट भी आपके पास है, और उसके बाद भी पेमेंट आपने कर दिया, फिर भी आपको ITC नहीं मिलना है। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, लॉ करा CGST Act 2017 का सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 क्लॉज सी एक बार पढ़िएगा।
अब क्या होता है यहाँ पे, रीजन क्या है, सारा कुछ होने के बाद जब आप रिटर्न फाइल करते हो तो आप ITC कैसे लेते हो? ITC लेते हो आप टू ए से रिको करते हो। अब जब टू ए से आप रिको करते हो तो क्या होता है, जब seller G S T R one file कर दिया, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, जब seller G S T R one file कर दिया तो वो डेटा आपके G S T R two A में रिफ्लेक्ट कर जाता है पोर्टल पे और आप ITC ले लेते हो। यहीं पे एक गलती आप कर जाते हो। गलती क्या होती है, क्या करता है टैक्स पेयर जो बंदा है, G S T R one तो फाइल कर दिया, बट उसने क्या किया, G S T R three B file नहीं किया। G S T three B file नहीं किया, इसके चलते, इसके कारण गवर्नमेंट को ड्यूटी पे नहीं हुआ, टैक्स पे नहीं हुआ। और जब टैक्स पे नहीं हुआ गवर्नमेंट को तो आपको ITC नहीं देगी सरकार। यह सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 क्लॉज सी कहता है। एक बार मैं रीड करके पढ़ता हूँ, आपको समझिएगा। चैप्टर 5 ITC के लिए है। इसमें सेक्शन 16 कहता है eligibility and conditions for taking ITC input tax credit. इसका सेक्शन 16 का सबसेक्शन 2 क्लॉज सी कहता है कि subject to provisions of section 41 the tax charge in respect of such supply has been actually paid to the government either in cash or through utilization of ITC admissible in respect of the said supply. या तो आप कैश पे करो यानी कि चालान जमा करके, या आपके पास जो ITC है पीछे से उसको एडजस्ट कर लो। ये दो चीज़ से आप टैक्स पे करते हो। और अगर आपने नहीं किया थ्री बी फाइल, सेलर अगर आप हो तो परचेजर को ITC नहीं मिलना है, चाहे आपके पास बिल हो, पेमेंट किए हो, सारे प्रूफ एमआरएन आपके पास है, फिर भी नहीं मिलना है। ये ध्यान रखिएगा। अपील में जाइएगा कोई बेनिफिट नहीं है। और फिर आपको 18% इंटरेस्ट, पेनाल्टी, यानी कि अगर मान लीजिए 5 लाख रुपया है ना, तो 2 साल के बाद वो लगभग 7-8 लाख रुपया आपका हो जाएगा। तो बेहतर है कि आप हर एक महीना या हर एक क्वार्टर में या जब पेमेंट करते हो क्रेडिटर्स को, ध्यान से समझिएगा, आप इसको चेक करिए क्या पार्टी ने थ्री बी फाइल किया या नहीं किया। अब आप सोचते हो कि मैं चेक कैसे करूं थ्री बी फाइल हुआ कि नहीं, बहुत इजी बताता हूं। आप जीएसटी का पोर्टल खोलिए। जीएसटी का पोर्टल खोलने के बाद होम पेज पे आपको टैब आते हैं ऊपर लिख के, पहले होम रहता है, फिर सर्विसेज रहता है, फिर जीएसटी लॉ रहता है, उसके बाद डाउनलोड्स होता है, और उसके बाद पांचवा जो होता है वह होता है सर्च टैक्स पेयर्स। उसको क्लिक करिए। वहाँ क्लिक करने के बाद आपको 3-4 ऑप्शंस आते हैं।
उसमें आपको देखना है सर्च बाय GSTN, उसके बाद रहता है सर्च बाय पेन, या उस समय टेम्परेरी आईडी से भी सर्च किया जाता है, लेकिन आप search by GSTN click करना। क्लिक करने के बाद एक पॉपअप आएगा, यानी एक टेबल आएगी, विंडो आएगी, उस पर आप पार्टी का जीएसटी नंबर डालिए। जीएसटी नंबर डालने के बाद वहाँ कैपेचा आएगा, कैपेचा डालिए। कैप्चा डालने के बाद आपको आएगा शो फाइलिंग टेबल। कैप्चा जब डालोगे तो वहाँ पे आपको कंपनी के बारे में सारा डिटेल आ जाएगा, उस कंपनी का सारा नाम, अभी जीएसटी कैंसिल तो नहीं हुआ, जीएसटी नंबर एक्टिव है कि नहीं है, ये सारे डिटेल आ जाएंगे। उसके साथ आपको वहाँ पे आ जाएगा उसका HSN code, SSC code कि वो क्या बिजनेस करता है, ये सारी चीज़ें आपको आ जाएंगे। उसके बाद सबसे नीचे देखिएगा कि एक बॉक्स होगा, एक बटन होगा show filing table. Show filing table को जब आप क्लिक करोगे तब वहाँ पे उसका G S T R nine, G S T R nine C या G S T R nine A उसने फाइल किया है कि नहीं किया है, ये सारा डिटेल वहाँ पे होता है। तो आपको देखना है कि G S T R three B party ने फाइल किया कि नहीं। हालांकि अब तो गवर्नमेंट अलर्ट हो गई है कि अगर आप G S T R one three B file नहीं करते दो महीने तो रजिस्ट्रेशन आपको कैंसिल कर दिया जाता है, लेकिन अगर दो महीना में ही अगर आपका मोटा ITC चला गया तो आपको कितना बड़ा लॉस हो गया। एक तो आपने पार्टी को जीएसटी पेमेंट कर दिया, ऊपर से अब आपको फिर से देना पड़ेगा यहाँ पे गवर्नमेंट को इंटरेस्ट पेनल्टी के साथ। तो उससे बेहतर है कि थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए। अब मैंने आपको कहा था ना, श्रृंगार वही जो पिया मन भावे, सोलह श्रृंगार हमारे हिंदू सभ्यता में कहा गया है लेडीज को। अगर पिया को सत्रहवां श्रृंगार अच्छा लगे ना तो वही सत्रहवां श्रृंगार उसको करना पड़ता है, है ना। या सोलह श्रृंगार सपोज कर लो किसी लड़की ने लिपस्टिक लगा ली और उसके ऊपर लाइनर लगा दी और उसके पिया को पसंद नहीं है तो वो श्रृंगार बेकार है। वही चीज़ यहाँ पे है कि जो लॉ में लिखा है वो तो आपको करना ही करना है। आप चाहोगे ना कि लॉ में ये चीज़ कम थोड़ा कर दो, सोलह श्रृंगार ना करके दस ही कर लो, पाँच ही कर लो, बट ये सोचोगे ना कि ये चीज़ का बेनिफिट मैं ले लूँ, नहीं होगा। अगर पकड़े गए तो देखो नज़र की बात है, अगर नज़र पड़ गई ऑफिसर्स की तो मुश्किल है। तो ये आपको ध्यान रखना है कभी भी। आज से आप इस चीज़ को, ये मैं जो अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ, आपको एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, इसको नोट करिए और आज से लग जाइए GSTR3B और R1 दोनों सर्च टैक्स पेयर्स में जाके करिए। तो थैंक यू, इस वीडियो को मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। Bye bye.